पाठ 4, मंत्र तंत्र। इस पाठ में बताया गया है कि परिश्रम करके व्यक्ति अपने आसपास के वातावरण को सुधार और संवार सकता है। अपने लिए आवश्यक वस्तुओं को हम खुद ही मिलकर बना सकते हैं। इससे हमारे गांव और देश की उन्नति होगी। एक छोटा सा गांव था, उसमें केवल 30 गृहस्थों के घर थे। एक दिन तीसों गृह स्वामियों को एक जगह मिलना था। पूरे गांव में ऐसी कोई जगह न थी जहां वे इकट्ठे हो सकें, बैठकर आराम से एक दूसरे से आवश्यक बातचीत कर सकें। गांव की सीमा पर कुछ खाली जमीन थी, उबड़ खाबड़ और धूल मिट्टी से भरी। कुमार, जो 30 गृह स्वामियों में से एक था, वहां आया। उसने कुछ स्थान साफ किया। तभी वहां एक आदमी और आ गया। कुमार ने उसके लिए भी स्थान साफ कर दिया। दो चार लोग और आ गए, वे भी कुमार के साथ लग गए। थोड़ी देर में ही वहां 30 आदमियों के खड़े होने की साफ सुथरी जगह बन गई। बातों बातों में कुमार ने कहा,
क्यों ना हम यहां चबूतरा बना दें, बैठकर बातचीत करने में सुविधा हो जाएगी।
तुरंत सभी ने हामी भरी और ईंट पत्थर इकट्ठे हो गए। सब प्रतिदिन मिलकर बहुत परिश्रम करते। कुछ दिनों के उद्यम से चबूतरा तैयार हो गया। धीरे धीरे एक कमरा भी बन गया। जल और चटाइयों का भी प्रबंध हो गया। अब गांव के लोग आमोद प्रमोद के लिए भी वहां आने लगे। परिश्रम भी एक आदत होती है। गांव वासियों को परिश्रम की ऐसी आदत पड़ी कि वे आवश्यकता पड़ते ही सड़क बना देते, पुल बना देते, तालाब खोद लेते, कुएं साफ कर देते और इस सब का परिणाम यह हुआ कि गांव में खुशहाली आ गई। उस गांव का मुखिया इन सब बातों से बहुत अप्रसन्न था। वह बार बार गांव वालों के काम में अड़ंगा लगाता। कोई अकेला मिलता तो समझाता कि क्यों कुमार की बातों में अपना समय नष्ट कर रहे हो। वास्तव में लोगों ने बुरे काम करने बंद कर दिए थे। इससे मुखिया की जुर्माने की आमदनी बंद हो गई थी। उसने कुछ सोचा और राजा के पास जाकर शिकायत कर दी कि गांव के सभी आदमी चोर हैं, नशा करते हैं, जुआ खेलते हैं, उपद्रव करते हैं और मारपीट के बिना बात ही नहीं करते। इससे गांव भर में उत्पात मचा हुआ है। शीघ्र ही कुछ प्रबंध ना किया गया तो गांव में भले आदमियों का रहना दूभर हो जाएगा। राजा की आज्ञा से मुखिया सबको बांधकर राजा के सामने ले गया।
राजा ने न कुछ पूछा न सुना, बस कह दिया।
हाथी के पैरों से कुचलकर इन्हें मार डालो।
राजमहल के बाहर मैदान में उन्हें लिटा दिया गया। सभी के हाथ पैर बंधे थे। कुमार ने सबको समझाया।
चुपचाप लेटे रहना, हाथी को प्यार से देखना और राजा पर भी क्रोध न करना, कोई कुविचार मन में न लाना।
सबने ठीक वैसा ही किया। राजा के महावतों ने हाथी छोड़ दिया। हाथी उन लोगों के पास पहुंचकर चिंघाड़ता हुआ लौट गया। दूसरा हाथी मंगवाया गया, पर वह भी आगे न बढ़ा। तीसरा, चौथा और फिर बारी बारी कई हाथी बुलाए गए। सुबह से शाम हो गई, पर हाथियों ने किसी को नहीं कुचला। राजा ने कहा,
जान पड़ता है इनके हाथ में कोई दवा है जिसके कारण हाथी इनके पास नहीं जा रहे।
ढूंढने पर उनके पास कुछ भी न मिला। अब राजा ने कहा,
ये अवश्य कोई मंत्र तंत्र जानते हैं। महाराज, हम कोई मंत्र तंत्र नहीं जानते। हम सब साधारण गृहस्थ हैं। परिश्रम कर अपने अपने परिवारों का पालन करते हैं। हम सभी जीवों से प्यार करते हैं। जीव हिंसा नहीं करते, दूसरों की चीज नहीं लेते, झूठ नहीं बोलते, नशा नहीं करते, सबको मित्र मानते हैं, सबकी मदद करते हैं। गांव की आवश्यकता अनुसार यथाशक्ति तालाब और कुएं खोद देते हैं, घर और सड़कें बना देते हैं। महाराज, यदि हम लोग कोई मंत्र जानते हैं तो यही, मेरे साथियों ने गांव का कायाकल्प कर दिया है। मुखिया जी अप्रसन्न हैं क्योंकि बुरे कामों से उन्हें जो आय होती थी वह रुक गई है।
राजा ने गांव के विकास की बात सुनी तो मुखिया से पूछताछ की। उसी को दोषी पाया और उसे दंड दिया। अपने अनुचित व्यवहार के लिए राजा ने कुमार तथा उसके साथियों से क्षमा मांगी और कुमार को गांव का प्रबंधक नियुक्त किया तथा एक हाथी सम्मानपूर्वक भेंट किया।